हेलो एंड welcome. आज के वीडियो में हम reticulate एंड parallel venation के टाइप्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो हमने लास्ट वीडियो में venation क्या होता है उसमें reticulate और parallel दोनों venation को देखा था। तो आज हम इनके टाइप्स के बारे में बात करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। venation दो टाइप्स का होता है, reticulate और parallel, जो हम पढ़ चुके हैं। तो venation से क्या मतलब है? लेमिना में वेन्स का अरेंजमेंट, जिस भी तरह से ये वेन्स और वेनलेट्स अरेंज्ड होती हैं उसको हम venation बोलते हैं। तो कुछ लीव्स में ये reticulate होती हैं, मतलब वेन्स ऐसा जाल सा बना लेती हैं, मतलब नेटवर्क सा बना लेती हैं छोटी छोटी वेनलेट्स का, तो इसको बोलते हैं reticulate venation. और parallel में क्या होता है कि मिड रिब से पैरेलली ऐसे वेन्स निकलती हैं। तो ये दो तरह का venation हम डिस्कस कर चुके हैं। अब इनके क्या फंक्शन हमने देखे थे? एक तो ये कंडक्शन करती है वाटर और मिनरल्स का। तो जो रूट से वाटर एब्जॉर्ब होता है leaf तक इसी वेनलेट से कंडक्ट होता है, और जो यहाँ पर फूड बनता है फोटोसिंथेसिस के थ्रू leaf में, वो भी इन्हीं वेनलेट से कंडक्ट होता है। अब ये रिजिडिटी भी देती हैं, अगर ये नहीं होगी तो ये leaf का जो लेमिना है वो नीचे को लटक सा जाएगा, क्योंकि ये इसको सपोर्ट देती हैं, मैकेनिकल सपोर्ट का काम करती हैं और इसको रिजिड बनाती हैं, जिससे कि ये ऐसे खुला रहे और फोटोसिंथेसिस में हेल्प मिले। तो ये काम हो गए venation के। अब बात करेंगे reticulate के कितने टाइप्स हम देखते हैं। तो अब पहले बात करते हैं reticulate venation के टाइप्स की। तो reticulate venation को हम फर्दर टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं, reticulate यूनिकॉस्टेट और reticulate मल्टीकॉस्टेट। तो यूनिकॉस्टेट को कहीं कहीं बुक्स में पिन्नेट भी लिखा होता है, तो फिर क्या हो जाता है, reticulate पिन्नेट venation और reticulate पामेट venation. मल्टीकॉस्टेट को हम पामेट भी बोल सकते हैं। तो किसी बुक्स में ऐसे डिवीजन दिया होता है, reticulate pinnate venation, reticulate palmate venation. लेकिन reticulate unicostate और reticulate मल्टीकॉस्टेट भी सेम ही है पिन्नेट और पामेट से। तो कॉस्टेट का क्या मतलब होता है? कॉस्टेट का मतलब होता है किसी भी चीज़ में रिब्स होंगी या फिर वेन्स होंगी तो उसको हम बोलेंगे ये कॉस्टेट है। तो यूनिकॉस्टेट से क्या मतलब है? एक ही रिब होगी, सिर्फ वन रिब। तो इसमें reticulate unicostate venation में क्या होता है कि एक मिड रिब होती है मेन और उससे वेनलेट्स निकल रही होती है, तो इसको क्या बोलते हैं, मिड रिब, और इससे कई वेनलेट्स निकल रही होती हैं और कैसा reticulate मतलब एक नेटवर्क सा बना रही होती हैं। तो ऐसे venation को हम बोलते हैं reticulate unicostate venation. मतलब क्या है, एक मिड रिब होगी और उसी से छोटी छोटी वेनलेट्स निकल रही होंगी। तो ऐसा venation हम कहाँ देखते हैं? पीपल में, बैनियन में, मैंगो में, इन सभी लीव्स में आपको reticulate यूनिकॉस्टेट या reticulate पिन्नेट venation देखने को मिलेगा। अब इसका दूसरा टाइप होता है reticulate मल्टीकॉस्टेट। अब नाम से इंडिकेट हो रहा है मल्टीकॉस्टेट, मतलब कई सारी रिब्स होंगी, एक मिड रिब की जगह कई सारी मेन रिब होंगी, तो वो मेन रिब प्रिंसिपल वेन होंगी। मतलब इसी तरह से लगेगा जैसे एक मिड रिब निकल रही है, इसी तरह से कई सारी मेन रिब निकल रही होंगी। इसको भी हम फर्दर दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं, divergent और कन्वर्जेंट। तो चलो इनको समझ लेते हैं। तो अब बात करते हैं मल्टीकॉस्टेट reticulate venation की। तो अभी हमने बात की कि मल्टीकॉस्टेट का मतलब होता है कई प्रिंसिपल वेन्स निकल रही होंगी और reticulate venation होगा। तो इसमें क्या होता है कि पीटीओल से कई मेन रिब्स निकल रही होती हैं और वो एपेक्स तक जाके डाइवर्ज हो रही होती हैं। इस तरह से डाइवर्ज का क्या मतलब होता है, एक जगह से निकलना और आगे को जाके और चौड़ा हो जाना। जैसे आपने कभी-कभी सुना होगा कि रोड्स वगैरह पे आगे इस रोड में डाइवर्जन है, तो मतलब आगे जाके और चौड़ी हो जा रही है। तो इसी तरह इसमें भी होता है कि पीटीओल से कई प्रिंसिपल वेन या मेन रिब निकलती हैं और वो आगे जाके एपेक्स पे और चौड़ी हो जाती हैं, मतलब आगे जाके डाइवर्ज हो जाती हैं। तो इसीलिए इसको बोलते हैं मल्टीकॉस्टेट divergent reticulate venation. तो इन तरह की लीव्स को हम देखते हैं पपाया में और कैस्टर में। तो ये leaves divergent type multicostate reticulate venation हमें पपाया में और कैस्टर में देखने को मिलता है। अब इसका दूसरा टाइप है कन्वर्जेंट टाइप। तो ये जस्ट अपोजिट होता है इसका, जैसे डाइवर्ज में आगे जाके चौड़ी हो रही थी तो कन्वर्ज में क्या होगा, मेन रिब निकलेंगी कई सारी पीटीओल से, वो आगे जाके मिल जाएंगी आपस में। जैसे आप यहाँ देखो इस वाले लीफ में ये यहाँ से निकल रही हैं और आगे जाके मिल जाती हैं आपस में। तो इस टाइप के venation को हम बोलते हैं convergent multicostate reticulate venation. तो ये वाला venation हम किन लीव्स में देखते हैं, जिजीफस में और सिनामन में। तो जिजीफस को हम बेर भी बोलते हैं और सिनामन जैसे तेज पत्ता आपका मम्मा यूज़ करती होंगी ना किचन में, कभी उसको लेके देखना तेज पत्ते को, तो उसमें ये वाला मल्टीकॉस्टेट reticulate convergent venation होता है। तो ये हो गए reticulate venation के टाइप्स। अब बात करेंगे parallel venation के टाइप्स के बारे में। तो parallel venation कई सारी रिब्स निकलती हैं लेकिन वो क्या करती हैं, पैरेलली रन होती हैं। तो उसमें दो तरह के टाइप्स होते हैं, Unicostate parallel venation और दूसरा मल्टीकॉस्टेट parallel venation. तो यूनिकॉस्टेट में एक मिडरिब होती है मेन और उसी से पैरेलली कई वेन्स निकल रही होती हैं। तो यूनी का मतलब एक होता है, इसलिए एक ही मिडरिब होगी reticulate की तरह ही parallel में भी, और वो पैरेलली रन कर रही होंगी। तो इसका क्या एग्जाम्पल होता है, बनाना में आप इस तरह का वेनेशन देखते हो। कौन सा? Unicostate parallel venation. अब बात करें मल्टीकॉस्टेट की, तो इसमें अगेन वही मल्टी मतलब बहुत सारी, बहुत सारी मेन रिब निकल रही होंगी, लेकिन वो पैरेलली रन करेंगी। तो अगेन मल्टीकॉस्टेट भी टू टाइप्स का होता है, कन्वर्जेंट टाइप और divergent टाइप। तो चलो इनकी लीव्स का देख लेते हैं। तो parallel multicostate venation दो टाइप्स का है, कन्वर्जेंट और divergent. तो कन्वर्ज में आगे जाके जैसे हमने reticulate में देखा कई सारी वेन्स निकल रही हैं, लेकिन आगे जाके वो मिल जाती हैं आपस में। तो ऐसा venation हम किस में देखते हैं? बैम्बू में, Multicostate parallel convergent venation. अब अगर divergent की बात करें तो अगेन आगे जाके और चौड़ी हो जाती हैं, ये आपस में मिलती नहीं है, आगे जाके और चौड़ी हो जाती है, मतलब डाइवर्ज हो जाती हैं। तो इस तरह का venation parallel multicostate divergent venation हम देखते हैं फैन पाम्स में। तो ये हो गए reticulate एंड parallel venation के टाइप्स के बारे में। तो हमने बात की venation की और उसके दो टाइप्स देखे, reticulate venation and parallel venation. अब reticulate में अगेन हमने दो टाइप देखे, यूनिकॉस्टेट, मल्टीकॉस्टेट। यूनी मतलब एक एंड कॉस्टेट मतलब रिब, जिसमें एक मेन रिब होती है और reticulate venation होता है, उसको हम बोलते हैं unicostate reticulate venation, unicostate reticulate venation. अब जिसमें बहुत सारी मेन रिब होती हैं उसको बोलते हैं मल्टीकॉस्टेट reticulate venation. अब इसमें दो टाइप्स हमने देखे थे, divergent टाइप और कन्वर्जेंट टाइप। तो divergent multicostate reticulate venation में क्या होता है कि मेन कई सारी रिब्स निकल रही होती हैं और आगे जाके और इस तरह से चौड़ी हो जाती हैं, तो इसमें reticulate venation होता है और divergent मल्टीकॉस्टेट होता है। अब कन्वर्ज में आगे जाके इस तरह से कन्वर्ज हो जाती हैं, लेकिन कौन सा venation होता है? reticulate venation. तो इसी तरह parallel venation में भी दो टाइप्स है, यूनिकॉस्टेट, मल्टीकॉस्टेट, और मल्टीकॉस्टेट में अगेन हमने देखे divergent और कन्वर्जेंट। तो ये था venation और उसके टाइप्स। आई होप आपको समझ में आए होंगे। पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.